हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB ALP और technician 2018 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 9 अगस्त का सारा शिफ्ट कंप्लीट हो चुका है और 10 अगस्त का भी पहला शिफ्ट और दूसरा शिफ्ट कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अगर ये वीडियो नहीं देखे हैं तो Playlist में जा कर के वीडियो देख सकते हैं। तो आज के क्लास में 10 अगस्त का तीसरा शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है त्रिभुज ए बी सी में ए बी आठ सेंटीमीटर है, कोण ए का समद्विभाजक आंतरिक रूप से बी सी पर डी बिंदु पर मिलता है। ठीक है, बी डी छः सेंटीमीटर है, डी सी साढ़े सात सेंटीमीटर है, तो सी ए का मान क्या होगा। ठीक है, तो इस तरह से मान लीजिए एक त्रिभुज है, इसका नाम है ए बी और सी, और ए का जो यानी कोण ए का कह रहा है इसका समद्विभाजक बी सी पर डी बिंदु पर मिलता है। मान लीजिए कि ये सम कौन समद्विभाजक है जो कि बी सी से डी बिंदु पर मिलता है, तो ये कौन समद्विभाजक है, तो दोनों को बराबर भाग में इसको बांट देगा। ठीक है, तो देखिए इसमें एक नियम होता है कि जब कौन समद्विभाजक यहाँ पर मिलेगा तो इसका जो रेशियो होगा यानी कि बी डी और डी सी और ए बी और ए सी का बराबर होगा। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर लिख देते हैं ए बी अनुपात ए सी बराबर बी डी अनुपात डी सी। ठीक है, ये इसका नियम है। तो यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, ए बी दिया हुआ आठ सेंटीमीटर, ठीक है, डी बी डी दिया हुआ छः सेंटीमीटर यानी ये है छः, और डी सी है साढ़े सात, ये है साढ़े सात, और ए सी का लंबाई पूछ रहा है। तो यहाँ देखिए क्या रेशियो बन रहा है, यहाँ पॉइंट हटा के जीरो लगा लेते हैं और कटाते हैं इसको, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह चौके साठ, यानी चार अनुपात पाँच आ गया। तो ये देखिए चार का वैल्यू आठ सेंटीमीटर है, तो इधर भी पाँच का वैल्यू कितना होगा, यानी दो गुना हो रहा, तो ये हो जाएगा दस सेंटीमीटर, जो कि सवाल का सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि संख्या ये ग्यारह द्वारा विभाजित है तो x का मान क्या है। देखिए ग्यारह का जो डिविजिबिलिटी रूल होता है वो क्या होता है कि सम सम स्थान पर जो संख्या है और विषम स्थान पर जो संख्या है दोनों का जो अंतर होना चाहिए क्या होना चाहिए, या तो जीरो होना चाहिए या नहीं तो ग्यारह होना चाहिए या ग्यारह का कोई मल्टीपल होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए सम संख्या का सम स्थान कहने का मतलब है कि ये ये वाला ये वाला, ठीक है, विषम मतलब ये ये ये। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, इधर एक है, चार है, एक्स है, तो x plus चार प्लस एक ये कितना हो रहा है, x plus पाँच हो रहा है। और अब दूसरा देखते हैं यहाँ पर कितना हो रहा है, सम स्थान पर चार है और यहाँ पर चार है, तो चार चार आठ हो रहा है।
तो इन दोनों का अंतर जीरो होना चाहिए या नहीं तो ग्यारह होना चाहिए। देखिए अगर जीरो दोनों का अंतर बनाना है तो यहाँ पर आठ है, यहाँ पाँच है, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। अगर ग्यारह बनाएंगे अंतर तो क्या होना चाहिए, आठ ग्यारह उन्नीस होना चाहिए इसका मान। अगर इसका मान उन्नीस होगा तो ये पाँच है तो ये बचा हुआ क्या होगा, नौ, ये चौदह होगा, ठीक है। एक्स का मान चौदह होगा, जो कि नहीं हो सकता क्योंकि संख्या का डिजिट एक ही अंक का होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तीन। तो जीरो बना देना है, जो आएगा वही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित समांतर श्रेणी का पहला ऋणात्मक पद क्या है, मतलब ज्ञात करना है। देखिए ये है पहला पद ए, उसके बाद इसका कॉमन डिफरेंस कितना आ रहा है, देखिए दूसरा मतलब पहला घटाएंगे तो ये आ जाएगा माइनस नौ, सबका बराबर है। तो पूछ रहा है कि जो पहला पद होगा ऋणात्मक वो कौन सा होगा, सोलहवां, तेरहवां, पंद्रहवां, चौदहवां, कौन सा होगा निकालना है। देखिए एंथ टर्म निकालने का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। तो ये पद कौन सा होना चाहिए, ऋणात्मक होना चाहिए। ऋणात्मक मतलब जीरो से छोटा, यानी ये लेस देन जीरो कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ए का वैल्यू कितना है, यानी पहला पद एक सौ उनतीस है, प्लस एन माइनस वन, तो एन नहीं है, निकालना होगा इसको। डी का वैल्यू कितना है, माइनस नौ, ठीक है। ये कॉमन डिफरेंस कितना है, माइनस नौ है, ठीक है, लिखते हैं ये लेस देन जीरो है। तो ये कितना हो रहा है, एक सौ उनतीस, उसके बाद एक सौ उनतीस, यहाँ देखिए प्लस माइनस, ठीक है, एन माइनस वन है यहाँ पर, देखिए माइनस नौ गुना एन, तो ये हो जाएगा माइनस नौ एन, उसके बाद माइनस नौ और माइनस एक, ये प्लस नौ, लेस देन जीरो। तो यहाँ पर उनतीस और नौ को जोड़ देंगे, ये हो जाएगा एक सौ अड़तीस, और ये माइनस जो नाइन एन है इसको उस तरफ भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर प्लस में नाइन एन हो जाएगा। तो एन को उधर रहने देते हैं और नौ को इधर ले आते हैं, ये लेस देन एन हो जाएगा। इसको कटाते हैं, नौ एक का नौ, नौ पच्चीस पैंतालीस, उसके बाद पॉइंट आएगा। तो एन का जो वैल्यू होगा ये पंद्रह से जस्ट बड़ा होगा, ठीक है। पंद्रह के बाद डेसिमल आ रहा है, पंद्रह के बाद जो पूर्णांक होगा वही एन का वैल्यू होगा। तो एन का वैल्यू क्या होना चाहिए, पंद्रह के बाद क्या आता है, सोलह, तो सोलह इस सवाल का सही आंसर होगा, यानी सिक्सटीन्थ पद इसका सही आंसर, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखते हैं, एक हज़ार पाँच सौ साठ की धनराशि ए, बी और सी के बीच इस प्रकार बांटी जानी चाहिए कि ए को प्राप्त होने वाला भाग बी को प्राप्त होने वाले भाग का पचास परसेंट हो, ठीक है, इस तरह से। यानी अगर बी को दो यूनिट मिलेगा तो ए को कितना मिलेगा, बी को मिलने वाला का पचास परसेंट, यानी दो का पचास परसेंट आधा कितना होगा, एक होगा, ठीक है। उसके बाद अगला कह रहा है कि बी को प्राप्त होने वाला भाग सी को प्राप्त होने वाले भाग का बीस परसेंट होगा, ठीक है, यानी कि बी और सी का रेशियो क्या होगा, बीस परसेंट का फ्रैक्शन एक बटा पाँच होता है। तो अगर सी को पाँच मिलेगा तो बी को कितना मिलेगा, एक यूनिट मिलेगा।
ठीक है, अब देखिए इसको बैलेंस करना है, यहाँ पर बी का वैल्यू है दो, यहाँ पर बी का वैल्यू कितना है एक है, तो यहाँ बराबर नहीं है, इसको बराबर करेंगे। बराबर करने के लिए ऊपर भी दो से गुना करना होगा, नीचे भी दो से गुना करना होगा, तो ये हो जाएगा दो, नीचे हो जाएगा दस, यानी बी का वैल्यू यहाँ भी दो आ गया और यहाँ भी दो आ गया, तो बैलेंस हो गया ये। तो यहाँ से ए बी सी का रेशियो हम लोग लिख सकते हैं, या नहीं तो इसी से निकाल लेंगे। तो लिख लेते हैं, थोड़ा क्लियर हो जाएगा, एक अनुपात दो अनुपात दस हो जाएगा। तो बी को कितना राशि प्राप्त होगा, देखिए बी का कितना है रेशियो दो है, टोटल कितना हो रहा है जोड़ के दो एक तीन दस तेरह, दो बट्टा तेरह भाग प्राप्त होगा। कुल धन कितना है पंद्रह सौ साठ, यानी पंद्रह सौ साठ का दो बट्टा तेरह निकालते हैं इसको कटा के, तेरह एक का तेरह, तेरह दूना छब्बीस, एक सौ बीस आ रहा है, एक सौ बीस गुना दो करेंगे तो दो सौ चालीस। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। नानी और लीलू की लंबाई का अनुपात चार तीन है, ठीक है। यदि लीलू की लंबाई 1.2 मीटर है तो नानी की लंबाई कितनी है? तो देखिए लीलू का तीन है, तीन यूनिट का वैल्यू को 1.2 लिखेंगे तो कितना गुना है, जीरो दशमलव चार गुना है, ठीक है। तो इधर भी जीरो दशमलव चार गुना कर देंगे, तो चार में जीरो दशमलव चार गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा एक दशमलव छः। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। ए अकेला किसी कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है, ए आठ दिन में कर सकता है, जबकि बी इसे स्वयं करने में बारह दिन लगाती है, बी इसे बारह दिन में करती है। सी के साथ मिलकर वे इसे चार दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी कि ए बी और सी तीनों मिल के करते हैं तो इसे चार दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। यदि सी और डी मिलकर पंद्रह दिन में पूरा करते हैं, सी और डी मिलकर इसे पंद्रह दिन में पूरा करते हैं, तो डी इस काम को पूरा करने में कितना समय लेगा? तो पहले कुल कार्य निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा, सबका एलसीएम एक सौ बीस हो रहा है, ये आ जाएगा पंद्रह, बी का आ जाएगा दस, ए बी सी सबका आ जाएगा तीस, ठीक है, और सी डी का आ जाएगा आठ, ठीक है। तो डी का एफिशिएंसी निकालना है, तो डी का यहाँ से निकलेगा, डी में जब सी माइनस करेंगे तो पहले सी का निकालना होगा, सी का यहाँ से निकलेगा, सी का यहाँ से निकलेगा, जब इसमें ए बी का माइनस कर देंगे तो देखिए ए बी सी तीनों का एफिशिएंसी तीस है, तीनों का कितना है तीस है, उसमें ए और बी का जोड़ के घटा देंगे तो कि ये कितना हो रहा है पंद्रह दस पच्चीस, यानी पच्चीस जब इसमें माइनस करेंगे पच्चीस तो बचेगा पाँच, जो कि होगा सी का एफिशिएंसी, ठीक है। अब सी डी में सी का एफिशिएंसी जो पाँच निकला है वो हम लोग माइनस कर देंगे, तो पाँच जब आठ में से पाँच जब माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा तीन, यही होगा डी का एफिशिएंसी। तो डी कितना टाइम लेगा, यानी कुल कार्य है एक सौ बीस, एक सौ बीस को इसके एफिशिएंसी से भाग कर देंगे, यानी एक सौ बीस बट्टा तीन, ये हो जाएगा चालीस। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं।
पूजिथा की तीन वर्ष पहले की आयु के एक तिहाई और वर्तमान आयु के दो वर्ष बाद की आयु के आधे का योग बीस वर्ष है, तो उसकी वर्तमान आयु क्या है। तो मान लीजिए पूजिथा की जो वर्तमान आयु है एक्स है, ठीक है। तीन वर्ष पहले इसका आयु क्या रहा होगा, तीन वर्ष पहले एक्स माइनस तीन रहा होगा, ठीक है। और वर्तमान आयु ये है, दो वर्ष बाद क्या रहा होगा इसका आयु, दो वर्ष बाद रहा होगा एक्स प्लस दो। अब देखिए यहाँ कह रहा है कि तीन वर्ष पहले का जो आयु था उसका एक तिहाई, यानी इसका एक तिहाई कर देंगे, तीन से इसको भाग कर देंगे, और दो वर्ष बाद वाला आयु जो था उसका आधा, यानी इसका आधा कर देंगे, दो से भाग करेंगे। इन दोनों का योग कितना था, बीस वर्ष था, यानी इन दोनों को जोड़ के क्या निकालना है, बीस निकालना है। तो इसको जोड़ देते हैं, ठीक है, बराबर बीस कर देते हैं। तीन और दो का एलसीएम कितना आ जाएगा, छः, ठीक है। दो से इसको गुना कर देते हैं, ये हो जाएगा दो एक्स माइनस छः, और तीन दो से इसको डिवाइड करेंगे तो तीन आ गया, या, या नहीं तो ये तीन से इसको गुना कर देते हैं, ये आ जाएगा तीन एक्स प्लस छः बराबर बीस। तीन दो पाँच एक्स हो रहा है, छः छः तो कट कट जाएगा, इधर हो रहा है बीस गुना छः, पाँच से इसको कटा देते हैं चार बार में, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा चौबीस साल, ठीक है। तो वर्तमान ही पूछ रहा है, तो वर्तमान हम लोग माने थे एक्स, तो इसका वैल्यू आया चौबीस, तो यही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। एक पहिए का व्यास चौरासी सेंटीमीटर है, ठीक है। सात सौ बिरानवे मीटर की दूरी तय करने के लिए कितने पूर्ण चक्कर लगाने होंगे। देखिए पिछले क्लास में एक बात चर्चा किए थे कि अगर रेडियस वृत्त का सात रहता है तो इसका जो परिधि होता है कितना होता है, चौवालीस रहता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए व्यास है चौबीस चौरासी, तो इसका रेडियस कितना होगा, इसका आधा यानी कि बयालीस होगा। तो अब बताइए कि जब रेडियस सात रहता है तो परिधि चौवालीस रहता है, जब रेडियस यहाँ बयालीस है तो परिधि कितना होगा। देखिए कितना गुना हो रहा है, छः गुना हो रहा है, तो इधर भी छः गुना कर देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा चौवालीस गुना छः, गुना नहीं करेंगे क्योंकि आगे कटाना होगा, तो इसको हम लोग चौवालीस गुना छः ही लिख देते हैं। ये आ गया व्यास का वृत्त का परिधि। वृत्त का परिधि मतलब ये जब एक चक्कर लगाएगा तो परिधि के बराबर का दूरी तय करेगा, ठीक है। तो देखिए चौवालीस गुना छः इतना सेंटीमीटर में है, ये दूरी तय करता है तो एक चक्कर लगाता है, तो दूरी कितना तय करने का रहा है, सात सौ बिरानवे मीटर, यानी कि सात सौ बिरानवे मीटर। तो मीटर है यहाँ सेंटीमीटर में, तो इसको सौ से गुना करके सेंटीमीटर बना लेते हैं। तो इसमें ये कितना चक्कर लगाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक बटा चौवालीस गुना छः, इसको गुना कर देंगे ये सात सौ बिरानवे गुना एक सौ से।
ठीक है, ये एक एक नियम से ये हो गया है। तो इसको कटाते हैं, ये चौवालीस गुना छः एक के नीचे है और ये गुना इधर है, तो ये हो जाएगा कितना, चौवालीस, बाईस दूना चौवालीस, बाईस तिया छियासठ, बाईस छक्के एक सौ बत्तीस, ये दूना बारह हो रहा है, ये दोनों मिलके इसको तीन बार में काट देगा, तीन गुना सौ कितना हो जाएगा, तीन सौ। यानी इतना दूरी तय करने में कितना चक्कर लगाना होगा, तीन सौ चक्कर। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कौन सा है। देखिए जब लास्ट में पाँच रहता तो वर्गमूल निकालना एकदम आसान है। इसका पच्चीस है तो इसका आ जाएगा वर्गमूल पाँच, और बाकी जो बचा हुआ अंक है उसका क्या करना है कि देखना है कि इससे छोटा जो वर्ग संख्या है उसका वर्गमूल लिखेंगे यहाँ पर। जैसे दो सौ बहत्तर, इससे जस्ट छोटा कौन सा है, दो सौ छप्पन, ठीक है, तो दो सौ छप्पन का वर्गमूल यहाँ पर लिखेंगे, यानी कि ये कितना हो जाएगा, सोलह। तो एक सौ पैंसठ इस इस सवाल का सही आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसका मान, इसमें से एक और बात क्लियर कर देते हैं कि अगर मान लीजिए कि हमारे पास पैंसठ का वर्गमूल निकालने कहेगा तो वर्ग निकालने के लिए तो क्या करना होगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस कर देंगे और छः जो है छः का अगला अंक यानी सात से गुना करके यहाँ लिखेंगे, यानी कि छः गुना सात बयालीस। ठीक है, तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं वर्ग। अगर इसका वर्गमूल निकालना हो और ये नहीं आ रहा है तो क्या कर सकते हैं हम लोग, ऑप्शन का सहारा ले सकते हैं इसमें। जैसे यहाँ पर कैसे ऑप्शन का सहारा लेते हैं, देखिए पच्चीस का तो पाँच आ जाता, ठीक है, अब यहाँ पर चौदह में पंद्रह गुना करते हैं, अगला अंक पंद्रह ही होता है, तो चौदह गुना पंद्रह क्या दो सौ बहत्तर हो रहा है, नहीं हो रहा है। सोलह गुना सत्रह हो रहा है, सोलह गुना सत्रह दो सौ बहत्तर होगा, ठीक है, तो ये आंसर होता है। सत्रह गुना अठारह भी नहीं होता, पंद्रह गुना सोलह भी नहीं होता। तो इस तरह से भी चेक करके निकाल सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से किसका मान शांत दशमलव में प्राप्त होगा। ठीक है, देखिए शांत दशमलव का एक नियम होता है कि वो हर में, ठीक है, ये ऊपर वाला अंश होता है और नीचे वाला हर, हर जो होगा हमेशा दो के पावर में होगा या नहीं तो पाँच के पावर में होगा, ठीक है, पाँच में पावर एन है, कुछ भी हो सकता है। जब ये नीचे इस रूप में रहे, दो पर पावर एन या पाँच पर पावर एन के रूप में, तो वो शांत होगा। तो ये देखिए छत्तीस है, छत्तीस में आ रहा है वो दो पाँच नहीं, दो आ रहा है लेकिन पाँच नहीं आ रहा है, तीन इसमें शामिल हो रहा है, तो ये अशांत होगा। सिर्फ ये दोनों ही रहता है तो वो शांत होता है। तो इसमें भी तीन आ रहा है, ये भी नहीं होगा, इसमें भी तीन आ रहा है, ये भी नहीं होगा। इसमें देखिए इसमें तीन आ रहा है, लेकिन इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे, जैसे इसको करते हैं बारह एक का बारह, बारह तीन छत्तीस, ये एक बट्टा तीन आ रहा है, तो ये अशांत होगा। जैसे नौ एक का नौ, नौ चौके छत्तीस, ये देखिए दो के पावर के रूप में है नीचे, तो ये शांत है। और ये देखिए छः चार के छत्तीस, एक बट्टा छः आ रहा है, इसमें दो और तीन दोनों शामिल है, ये भी तीन गुना बारह यानी तीन बारह तीन छत्तीस होता है तो एक बट्टा बारह आया, इसमें भी तीन है। तो इस तरह से इसको निकालेंगे। अगला सवाल देखते हैं, रघु ने छियासठ रुपये में खिलौना खरीदने के बाद इसे पंद्रह परसेंट लाभ पर बेच दिया, खिलौने का विक्रय मूल्य कितना था? सिंपल सा है, छियासठ में छियासठ का पंद्रह परसेंट निकाल के जोड़ देंगे तो छियासठ का पंद्रह परसेंट कितना होगा, पंद्रह बट्टा सौ, यानी तो जीरो दशमलव एक पाँच से गुना करके ये हो जाएगा पंद्रह छः के नब्बे और पंद्रह छः के नब्बे नौ निन्यानवे, यानी नौ दशमलव नौ। इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पचहत्तर दशमलव नौ, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल देखते हैं। आठ परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर पर निवेशित कोई धनराशि दो वर्ष नौ महीने में सात सौ बत्तीस रुपया हो जाती है, निवेशित की गई धनराशि कितनी है? देखिए आठ परसेंट रेट है, दो वर्ष नौ महीना है, तो आठ परसेंट का दो वर्ष में कितना मिल जाएगा, सोलह परसेंट, ठीक है। और नौ महीना में कितना मिलेगा, देखिए बारह महीना में मिल रहा है आठ परसेंट, तो हम लोग को नौ महीना में कितना मिलना चाहिए, ठीक है। देखिए कितना गुना हो रहा है ये हो, जैसे कि मान लीजिए कि तीन महीना पर हम लोग निकालते हैं, चार से दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे तो ये तीन महीना का आ जाएगा, इधर दो परसेंट, यानी प्रत्येक तीन महीना में दो परसेंट मिल रहा है, तो नौ महीना में कितना मिलेगा, तीन गुना होता छः परसेंट, ठीक है। तो सोलह परसेंट और छः परसेंट इधर कुल मिला के बाईस परसेंट। तो निवेशित की गई धनराशि पूछ रहा है और ये मिश्र धन दिया हुआ है, तो सौ परसेंट मूलधन होता है, बाईस परसेंट ब्याज मिला, टोटल कितना मिल गया, एक सौ बाईस परसेंट। सात सौ बत्तीस क्या है, एक सौ बाईस परसेंट का वैल्यू है। तो मूलधन पूछ रहा है यानी सौ परसेंट, सौ से गुना करके निकाल लेंगे तो ये छः बार में कट जाएगा, छः गुना सौ छः सौ, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखते हैं। चार्ल्स और श्रेया की उम्र के बीच छः साल का अंतर है, ठीक है। जब उन्होंने तीस साल पहले एक दूसरे से शादी की थी तो चार्ल्स की उम्र का चार गुना उतना था जितना कि श्रेया की उम्र का पाँच गुना। उसकी वर्तमान उम्र का योग क्या है? देखिए चार्ल्स की उम्र का चार गुना, चार्ल्स को सी लिखते हैं, इसका चार गुना और श्रेया का पाँच गुना के बराबर था, यानी श्रेया को एस लिखते हैं, इसका पाँच गुना के बराबर था। तो यहाँ पर चार्ल्स और श्रेया का जो अनुपात आएगा क्या आएगा, ये पाँच तो यहाँ पर रहेगा ही और ये चार इस तरफ से आएगा, यानी कि पाँच अनुपात चार, ठीक है। और यहाँ पर देखिए इनका जो अंतर है छः साल का है, ये छः साल का अंतर हमेशा रहेगा, तो ये यहाँ अंतर कितना हो रहा है, एक यूनिट का, तो इसी का वैल्यू छः साल के बराबर होगा। तो इसका कितना हो जाएगा, पाँच यूनिट है तो पाँच छः के तीस हो जाएगा इसका, तीस वर्ष। इसका कितना हो जाएगा, चार छः के चौबीस वर्ष। तो ये तीस साल पहले का आयु आया, ठीक है। अब वर्तमान पूछ रहा है तो तीस साल इसमें दोनों में जोड़ देंगे, तो इसमें तीस जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, साठ साल, इसमें भी तीस जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चौवन साल। तो दोनों का योग निकालना तो दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ चौदह साल। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। यदि ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है तो ए सी और बी डी उसके एक दूसरे को बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करने वाले विकर्ण है, तो ए सी अनुपात बी डी क्या होगा, और ये आंसर दिया होगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एक समलंब चतुर्भुज है इस तरह से, समलंब चतुर्भुज का दो भुजा समांतर होता है, जैसे ये दोनों समांतर है इसका। तो लिखते हैं ए बी सी डी, ये चतुर्भुज का नाम हो गया। और इसका जो विकर्ण है ए सी है और बी डी है, और ये जो कट रहा है जहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहा है एक दूसरे को, उसका क्या नाम है, ओ। तो यहाँ पर सिमिलैरिटी का कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो जाकर आंसर निकलेगा। तो इसको सॉल्व करते हैं, थोड़ा लंबा जाएगा। देखिए अगर ये समांतर है, ठीक है, और ये देखिए ये शीर्षाभिमुख कोण है एक तरह से, अगर ये कोण थीटा है तो ये कोण भी हमारा क्या होगा, थीटा ही होगा, ठीक है। ये दोनों कोण बराबर होगा इस तरह से, ये बराबर है। और ये देखिए अगर ये अल्फा है तो ये भी हमारा अल्फा होगा, और ये अगर बीटा है, क्या ये अगर बीटा डिग्री है तो ये भी बीटा होगा। अगर त्रिभुज, दो त्रिभुज का अगर तीनों कोण मतलब क्रमशः बराबर रहेगा तो वो दोनों त्रिभुज क्या होगा, समरूप होगा। तो यहाँ पर शुरू करते हैं ए से, ए ओ बी, ठीक है, त्रिभुज ए ओ बी, ए से शुरू किए हैं तो ए के बराबर इस त्रिभुज में डी ओ सी में कौन सा कोण बराबर है, बीटा यहाँ पर है यानी कि सी है, तो इस त्रिभुज में ये वाला में सी से शुरू करेंगे तो इसका हो जाएगा त्रिभुज सी ओ, यहाँ पर है डी यानी सी ओ डी, ये दोनों क्या है, सिमिलर है यानी कि समरूप है। जब त्रिभुज समरूप रहता है तो उसका जो संगत भुजा है का अनुपात है वो बराबर होता है। तो यहाँ पर संगत भुजा क्या आ जाएगा, पहला आ जाएगा ए ओ, इसका आ जाएगा सी ओ, ए ओ बट्टा सी ओ बराबर होगा ओ बी बट्टा ओ डी का, और उसके बाद बी ए और डी सी, ठीक है, बी ए और इधर डी सी, तो ये तीनों बराबर है, इसका अनुपात बराबर है। अब देखिए ये निकालना है ए सी बी डी, तो ए सी देखिए ए सी में दो भुजा मिलता है यहाँ पर, ए ओ और ओ बी ओ सी, ये ओ है, ये बिंदु का नाम यहाँ पर देते हैं ओ, ए ओ और ओ सी मिलके ए सी बनता है। तो ए ओ यहाँ है, सी ओ यहाँ है। जब इसका पूछ रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, इसका निकालने के लिए दोनों, ये दोनों को लेके चलते हैं आगे, यानी कि ए ओ और सी ओ, ए ओ बट्टा सी ओ, इसमें भी एक जोड़ देते हैं और इस तरफ भी ओ बी ओ डी में एक जोड़ देते हैं। तो देखिए क्या होगा आगे, अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए ओ प्लस सी ओ बट्टा सी ओ, और इधर हो जाएगा O B plus O D, यानी O B plus O D बट्टा ओ डी।
ठीक है। अब देखिए आगे, A O plus C O, A O plus C O बराबर क्या हो जाएगा, दोनों मिला के ए सी हो जाएगा, यानी इन दोनों के बराबर हम लोग ए सी लिख सकते हैं। और नीचे तो सी ओ है, रहने देते हैं, और इधर हो जाएगा ओ बी ओ डी मिला के, ओ बी और ओ डी मिला के हो जाएगा बी डी, ये हो जाएगा बी डी, और नीचे है ओ डी, ठीक है। तो अनुपात क्या निकालना है, ए सी बी डी, तो इसको निकालते हैं। ए सी यहाँ पर है ही, ए सी, और बी डी को इस तरफ ले आते हैं, तो उधर सी ओ उधर चला जाएगा, ए बी डी की जगह पर सी ओ चला जाएगा, और ओ डी पहले से है यहाँ पर। तो देखिए ए सी और बी डी का अनुपात आया है C O O D, C O O D तो ऑप्शन में नहीं है, तो हम लोग को एक स्टेप और करना पड़ेगा। देखिए ये यहाँ तक निकला है, इसको यहाँ छोड़ देते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब जो यहाँ पर ये दोनों में एक एक जोड़े थे, अब इसी को हम लोग क्या करते हैं, एक एक घटाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आंसर माइनस में दिया हुआ। देखिए ए ओ बटा सी ओ माइनस वन बराबर ओ बी बटा ओ डी बराबर माइनस वन करेंगे, तो यहाँ पर भिन्न का जोड़ हो रहा है एक तरह से, तो ये क्या हो जाएगा, ए ओ माइनस सी ओ बटा सी ओ, और ये हो जाएगा O B minus O D बटा ओ डी, ठीक है। तो यहाँ देखिए इस ओ डी को सी ओ को यहाँ लेके चल जाते हैं, तो वहाँ से O B minus O D इस तरफ आ जाएगा, ए ओ माइनस सी ओ पहले से है, और यहाँ से O B minus O D को ले आते हैं, O B minus O D, C O वहाँ चला जाएगा, सी ओ बटा ओ डी, ठीक है। देखिए और दो चीज़ किए हैं, एक बार जोड़े हैं एक, एक बार घटाए हैं, तो दो चीज़ निकला है। और इसका पूछ रहा है इस रूप में, देखिए यहाँ पर ए सी और बी डी इसी का अनुपात पूछ रहा है सवाल में, जो कि निकला है सी ओ और ओ डी। तो यहाँ पर देखिए सी ओ और ओ डी का जो अनुपात है वो क्या निकला है, ए ओ माइनस सी ओ, जो कि आंसर में है ए ओ माइनस सी ओ यानी ओ सी, और O B minus O D, O B minus O D, ठीक है। यानी इसके इसके बराबर ये है और उसके बराबर ये है, तो अल्टीमेटली हम लोग कह सकते हैं कि इसके बराबर ये वाला होगा, ठीक है, ये वाला के बराबर ये वाला होगा। तो ये हमारा जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। तो इस तरह का सवाल जब आएगा पेपर में तो इसको फर्स्ट राउंड में नहीं सॉल्व करना है, ठीक है, सेकेंड राउंड या थर्ड राउंड में जब टाइम बचेगा तब जाके इसको हाथ लगाइएगा। अगला सवाल देखते हैं। ऊपर दिखाए गए वृत्त में जीवा ए बी को बढ़ाया जाता है। देखिए जीवा है ए बी, ये इसको बढ़ाया गया है ताकि वो स्पर्श रेखा डी से डी पर मिले। ये जो है स्पर्श रेखा है डी, ये यहाँ डी पर ये दोनों मिल रहा है, इसको आगे बढ़ा दिया है।
इसमें ए बी पाँच सेंटीमीटर है, यानी कि ये कितना है पाँच सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक ए बी, और डी ई छः सेंटीमीटर है, ये है छः सेंटीमीटर। तो बी डी का लंबाई पूछ रहा है, मान लेते हैं एक्स है। देखिए इस तरह का कॉन्सेप्ट का चर्चा कर चुके हैं पिछला क्लास में। क्या होता है जब इस तरह से रहता है, तो एक बार लिख देते हैं। होता है डी का स्क्वायर बराबर बी डी, ठीक है, जो वृत्त के बाहर है ये वाला, और पूरा डी ए, इन दोनों का गुणनफल, ये इसका कॉन्सेप्ट होता है। तो ये वाला यहाँ पर लगाएंगे, डी का वैल्यू कितना है छः है, छः का स्क्वायर, और बी डी कितना है एक्स है, डी ए कितना हो जाएगा, देखिए डी ए हो जाएगा पाँच और एक्स दोनों मिला के, यानी कि एक्स प्लस पाँच, तो ये हो रहा है छत्तीस। देखिए एक्स का कौन सा वैल्यू रखेंगे कि छत्तीस यहाँ पर सेटिस्फाई हो जाए, नहीं तो इसको गुना करके द्विघात समीकरण बनाइए फिर उसको सॉल्व करिए। ऑप्शन से हम लोग एक एक करके रख के देख लेंगे फटाफट कि कौन सा आंसर दे रहा है। तो चार रखते हैं, देखिए चार यहाँ पर आएगा और कोष्टक में चार प्लस पाँच कुल मिला के नौ होगा, नौ गुना चार छत्तीस, सेटिस्फाई हो रहा है, तो यही इसका सही आंसर होगा। ठीक है, चेक करने में बहुत समय नहीं लगेगा, बहुत कम समय में आंसर निकाल सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं। दिए गए आंकड़ों के आधार पर चारों शहरों में कुल मिलाकर शिक्षितों का कुल प्रतिशत एक दशमलव तक पूर्णांकित है, वो पूछ रहा है क्या होगा, यानी कि शिक्षितों का प्रतिशत। देखिए यहाँ पॉपुलेशन है 200, जिसमें 150 शिक्षित है और अशिक्षित कितना है 50 है। अब जो बी सिटी है उसमें क्या है, शिक्षित और अशिक्षित दिया हुआ, 200 शिक्षित है, 100 अशिक्षित है, कुल आबादी कितना होगा इसका 200 और 100 300, तो ये हो जाएगा 300। ठीक है, परसेंटेज अभी नहीं देखेंगे यहाँ पर। और सी का सब कुछ है, सिटी डी का 120 है कुल आबादी, जिसमें 90 अशिक्षित है, तो शिक्षित कितना बचा 30, 120 में 90 घटाएंगे तो 30 आ जाएगा। शिक्षित का पूछ रहा है तो सबको जोड़ते हैं, शिक्षित वाला कितना हो रहा है यहाँ पर है 150, 200 और 50, ये हो गया 400 और 30, 430। और कुल आबादी कितना है, कुल आबादी ये है टोटल पॉपुलेशन 200, 200, 300, 500, 5 1 6 1 700 और इधर 70, 770। ठीक है, ये इसका कितना परसेंट है, तो 100% से गुना करके निकाल लेंगे। तो ये कटा देते हैं, बच रहा है कितना 77, नीचे ऊपर हो रहा है फोर्टी थ्री डबल जीरो, वो 77 से भाग देना है। और ऑप्शन इतना नज़दीक है कि हम लोग अप्रोक्सीमेशन से कर नहीं सकते, तो इसको चुपचाप शुरू हो जाएंगे भागा देना। ठीक है, सैंतालीस सौ में सतहत्तर सौ से भागा देना है। तो पहले पाँच बार में लगाएंगे इसको, तो ये कितना हो जाएगा पैंतीस बचा तीन, सात बचा पैंतीस तीन अड़तीस, तो इधर बचा पाँच, बारह में साठ घटा चार, ठीक है, और एक जीरो आएगा चार सौ पचास। फिर से पाँच बार में लगाएंगे तीन सौ पचासी आएगा, बच जाएगा यहाँ पर पाँच और इधर हो गया छः, यानी कि पैंसठ। अब दशमलव लगाते हैं, एक जीरो आएगा और ये आठ बार में जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, बच्चा पाँच, आठ सत्ते छप्पन पाँच इकसठ, छः सौ सोलह हो रहा है, चौंतीस आ रहा है शेषफल, तो यहाँ पर आठ आएगा, ठीक है। और इस तरह से तो एक तक कह रहा है, एक स्थान तक, तो ऑप्शन नंबर ये एक स्थान ले लेंगे आठ, पचपन दशमलव आठ, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। एक कंप्यूटर गेम में बिल्डर और विध्वंसक है। बिल्डर और विध्वंसक वाला सवाल पहले कर चुके हैं हम लोग। ये कुल मिलाकर बीस है, यानी इन दोनों का संख्या बीस है। इनमें से कुछ महल के चारों ओर एक दीवार बनाने की कोशिश करते हैं, जबकि बाकी इसे ध्वस्त करने की कोशिश करते हैं। बिल्डरों में से प्रत्येक पंद्रह घंटे अकेले दीवार का निर्माण कर सकते हैं, जबकि कोई भी विध्वंसक इसे दस घंटे में ध्वस्त कर सकता है। दीवार के न होने पर यदि सभी बीस बिल्डर और विध्वंसक सक्रिय हो जाते हैं तो दीवार तीन घंटे में बन जाती है। तो इनमें विध्वंसक कितने हैं? देखिए पहले दोनों का एफिशिएंसी निकालिए। बिल्डर, बिल्डर को बी लिखते हैं और डिस्ट्रॉयर जिसको विध्वंसक कहते हैं उसको डी लिखते हैं। बिल्डर जो है पंद्रह घंटा लेता है टाइम, और ये जो विध्वंसक है ये दस घंटा। तो टोटल कार्य हो जाएगा इसका तीस, पंद्रह दूना तीस और दस तिया तीस। ये नष्ट करता है तो इसको माइनस में लिखते हैं, माइनस तीन, ठीक है। देखिए टोटल तीन घंटा में तीस यूनिट काम होता है, तो एक घंटा में कितना होगा? अगर इसको तीन से डिवाइड करेंगे यानी टाइम से, तो एक घंटा में होना चाहिए दस यूनिट काम, ठीक है, दस यूनिट काम पर आवर होना चाहिए। अब आगे देखिए टोटल है बीस, इसमें पूछ रहा है विध्वंसक का, तो हम लोग मान लेते हैं कि विध्वंसक इसमें एक्स होगा, ठीक है, एक्स होगा, लेकिन विध्वंसक का जो इफिशियंसी वो कितना है, माइनस तीन है, तो इसमें गुना माइनस तीन भी करना होगा। उसके बाद जब बीस था टोटल, उसमें एक्स मान लिया है विध्वंसक, तो बिल्डर कितना बचा, बीस माइनस एक्स बचा, कितना बचा, बीस माइनस एक्स। इसको गुना कर देंगे बिल्डर का जो इफिशियंसी है दो से, ठीक है। ये दोनों को जब जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आना चाहिए, एक घंटा का काम आना चाहिए। तो एक घंटा में कितना काम हो रहा है, दस यूनिट, ठीक है। इसका भी जितना भी विध्वंस बिल्डर है इसका एक अपने यूनिट के हिसाब से गुना करके एक घंटा का काम हो गया ये, और जो विध्वंसक है उसका एक घंटा का काम ये हो गया, तो दोनों मिला के एक घंटा का काम हो गया दस यूनिट, जो कि हम लोग यहाँ से निकाल रहे हैं। कुल कार्य होने में तीन घंटा लगता है, तो एक घंटा में कितना लगेगा, निकलेगा, तीन से डिवाइड करेंगे तो एक घंटा में दस यूनिट होगा। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये कितना हो रहा है, चालीस हो रहा है और माइनस दो एक्स हो रहा है। ये कितना हो रहा है, माइनस तीन एक्स हो रहा है, और इधर दस, तो तीन दो पाँच एक्स माइनस में है, और ये चालीस को जब उस तरफ भेजेंगे तो ये माइनस तीस आ जाएगा। तो x बराबर पाँच छः के तीस, छः बार में कट रहा है, तो x आ गया छः। x माने थे किसको हम लोग, डिस्ट्रॉयर को, विध्वंसक को, तो इसका वैल्यू छः है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। इसमें एलिगेशन भी लगा सकते हैं, वो ज़रूरी नहीं है उतना, इससे आसानी से कर सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं।
ये बोडमास का सवाल है, इसको सॉल्व करना है। सबसे पहले लाइन ब्रैकेट का सॉल्यूशन करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक लाइन ब्रैकेट है, सोलह माइनस आठ आठ हो जाएगा। अब यहाँ इस तरफ गुना है, इस तरफ भागा है, तो पहले भाग करना होगा। तो आठ में चार से, आठ में दो से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा वैल्यू, चार हो जाएगा, ठीक है। और चार को तीन से फिर भाग करना है, तो ये हो जाएगा चार बट्टे तीन। फाइनली कितना हो जाएगा ये चार बट्टा तीन, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब आगे देखिए, यहाँ पर गुना यहाँ भाग है, तो पहले इसका क्रिया होगा, तो पाँच से साठ को डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा बारह। अब यहाँ गुना है, इस तरफ चार बट्टे तीन है, इस तरफ बारह है। जब बारह को चार बट्टे तीन से गुना करेंगे तो ये कितना आएगा, तीन चौके बारह, चार चौके सोलह हो रहा है, ठीक है। अब सोलह को अड़तीस में माइनस कर देना है, तो अड़तीस माइनस सोलह यानी कि बाईस इस सवाल का सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं, एक मीटर में कुल कितने किलोमीटर होते हैं? सिंपल सा सवाल है, ठीक है। एक मीटर में कितना किलोमीटर होगा? देखिए एक किलोमीटर में होता है एक हज़ार मीटर, तो एक मीटर का निकालना है तो क्या करेंगे हम लोग, एक को एक हज़ार से डिवाइड कर देंगे, तो ये आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो एक किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, ठीक है। तो इसी सवाल के साथ आज का क्लास समाप्त करते हैं। टोटल बीस सवाल हो चुके हैं। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।